हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मेरा नाम है Ankit Singh Panwar और आज हम आ चुके हैं Quick Rivision series के चैप्टर नंबर 14 HALOALKANES and HALOARENES पे। यहाँ हम Quick Rivision करेंगे थ्रू एनसीईआरटी। यहाँ मैंने दो हाईलाइटर्स का इस्तेमाल किया है। पहला है येलो हाईलाइटर, जिससे वो चीज़ डिनोट की गई है जिनकी प्रोबेबिलिटी बनती है क्वेश्चन पेपर में आने की। वहीं रेड हाईलाइटर से वो चीज़ डिनोट की गई है जिनसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं प्रीवियस ईयर्स में। सो, वक्त गवाए बिना स्टार्ट करते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखें। अब स्टार्ट करते हैं HALOALKANES and HALOARENES। The replacement of hydrogen atom in an aliphatic और aromatic hydrocarbon by halogen atom result in the formation of alkyl halide and aryl halide haloarene जिसको कहा जाता है। यानी किसी भी एलिफेटिक या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में से उसके हाइड्रोजन को हटा के रिप्लेस कर दिया गया अब विथ ए हेलोजन, तो उसे एक एल्काइल हेलाइड, जो कि एल्काइल हेलाइड जिसे HALOALKANE कहते हैं या एराइल हेलाइड का फॉर्मेशन होता है। एल एल्काइल हेलाइड सर, यहाँ पे HALOALKANES की बात करती जाए तो इनके बहुत सारे यूज़ होते हैं। जैसे मैं बात करता हूँ क्लोरीन की, क्लोरीन जगह क्लोरीन कंटेनिंग एंटीबायोटिक्स में यूज़ होता है क्लोरामफेनिकोल, जो कि बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए इफेक्टिव होता है, लाइक टाइफाइड फीवर के लिए। वहीं हम बात करते हैं our body produces iodine. Iodine एक हार्मोन है जिसके डिफिशियंसी से हमें ग्रोथ गोइटर होता है। अब देखिए जो भी HALOALKANES और HALOARENES है उनका क्लासिफिकेशन होता है। पहला classification on the basis of number of halogen atoms के लिए, तो जो भी HALOALKANES होते हैं या HALOARENES होते हैं वो क्लासीफाई होते हैं एज ए मोनो, डाई या पॉली हेलोजन, जिसमें ट्राई टेट्रा भी यूज़ होते हैं। डिपेंड करता है कि किस किस कार्बन, किस डिग्री ऑफ कार्बन से जुड़े। कभी वही बात, कभी जैसे मान लीजिए किसी एक कंपाउंड से एक हेलोजन कंटेनिंग है, वन मोनो हेल्केन होता है। वहीं कभी हम बात करते हैं दो, एक ही कंपाउंड में दो हेलोजन है तो डाई हेलो, तीन हेलोजन है ट्राई हेलो। वही बात हम अब मोनो हेरो एरेन्स की बात करते हैं, वहाँ पे भी बेंजीन रिंग के साथ एक एक हेलोजन जुड़ा है तो मोनो मोनो हेलो एरिन, या दो हेलोजन जुड़े तो डाई हेलो एरिन, वैसे ट्राई हेलो एरिन। अब हम बात कर लेते हैं compound containing S P three carbon and halogen bond, जिसमें एक्स यहाँ पे हो जाता है हेलोजन, जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन सब कुछ आता है। अब यहाँ बात करते हैं देखिए एल्काइल हेलाइड, यहाँ देखिए इसका इसमें सबसे पहले आता है एल्काइल हेलाइड और HALOALKANES. देखिए in halide alkyl halide the halogen atom is bonded to an alkyl group, यानी हेलोजन यहाँ पे एल्काइल ग्रुप से अटैच होता है। इसका जो होमोलोगस सीरीज है उसका फॉर्मूला होता है C N H two N plus one X. अब ये क्लासीफाई होते हैं एज ए प्राइमरी, सेकेंडरी या tertiary on the basis of nature of carbon, जिससे कि हेलोजन अटैच होता है। यानी हेलोजन यहाँ पे जैसे मान लीजिए कभी प्राइमरी कार्बन कार्बन से जुड़ा है तो ये प्राइमरी एल्काइल हेलाइड, यहीं कभी हम सेकेंडरी कार्बन से जुड़ा है तो सेकेंडरी, वहीं टर्चरी कार्बन से जुड़ा तो टर्चरी एल्काइल हेलाइड। मान मतलब जिस नेचर का, जिस कार्बन का जो नेचर वही हेलोजन का नेचर। अब बात करते हैं एलाइलिक हेलाइड्स।
ये वो हेलोजन है, ये वो कंपाउंड होते हैं जिसमें हेलोजन, हेलोजन एटम बॉन्डेड होता है S P three carbon atom से, जो कि एडजेसेंट होता है, जो कि बगल वाला होता है किसी कार्बन डबल बॉन्ड, अ, के बगल वाला, यानी कार्बन डबल बॉन्ड के बगल का जो भी एस पी थ्री कार्बन होता है उस पर कभी हेलोजन जुड़ा है तो उसे एलाइलिक हेलो हेलाइड कहते हैं। मान लीजिए एलाइलिक हेलाइड्स के एग्जाम्पल दे रखें। वहीं बेंजाइलिक हेलाइड्स की बात करें तो इसमें हेलोजन एटम उस एस पी थ्री कार्बन से जुड़ा होता है जो कि एरोमेटिक रिंग से जुड़ा होता है, यानी एस पी थ्री, कोई भी एस पी थ्री कार्बन जो हेलोजन रिंग या बेंजीन रिंग से, माफ़ कीजिए, बेंजीन रिंग से जुड़ा है तो या एरोमेटिक रिंग से जुड़ा है तो उसे यहाँ पे बेंजाइलिक हेलाइड कहा जाता है। वहीं अब आते हैं हम compound containing S P two carbon halogen bond. अब यहाँ पे विनाइलिक हेलोजन हेलाइड्स बोलते हैं। इस इन कंपाउंड्स में हेलोजन बॉन्डेड होता है to S P two carbon, यानी S P two hybridise carbon होता है एक double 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 bond, carbon carbon double bond के carbon carbon double bond के कंपाउंड के एस पी टू कार्बन पे कभी हेलोजन जुड़ा है तो उसे विनाइलिक हेलोराइड कहते हैं। वहीं एराइल हेलाइड की बात कर ले तो यहाँ पर जो हेलोजन एटम होता है वो directly S P two hybridised carbon of aromatic ring से जुड़ा था, यानी कभी डायरेक्टली एरोमेटिक रिंग से कोई का, कार्बन जुड़ा है तो वो एराइलिक हेलाइड है। अब हमें उम्मीद है कि आपको arylic, vinylic and benzylic and allylic halides में नोमन आपको क्लासिफिकेशन करना आ गया हो। अब बात कर लेते हैं नोमेनक्लेचर की। देखिए जो आई यू पी ए सी सिस्टम है उसमें जो भी एल्काइल हेलाइड्स है, जो भी HALOALKANES है, उन्हें हम हेलो सब्सटीट्यूटेड हाइड्रोकार्बन्स बोलते हैं, हेलो सब्सटीट्यूटेड हाइड्रोकार्बन्स। इनमें देखिए कॉमन नेम जैसे एन प्रोपाइल ब्रोमाइड का आई यू पी ए सी नेम उसी एन प्रोपाइल ब्रोमाइड का वन ब्रोमो प्रोपेन होता है, वहीं आइसोप्रोपाइल क्लोराइड का टू क्लोरो प्रोपेन। अब बात करते हैं ब्रोमोबेंजीन का, I U P A C name bromobenzene या मेटा ब्रोमोबेंजीन का one three di bromobenzene I U P A C name होगा। इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं। In common names gem halides are named as alkylidene halides and vicinal dihalides are used as alkylene dihalide. यानी कॉमन नेम में जो है जेम हेलाइड्स है उनको एलाइल एल्काइलाइडिन बोला, जैसे एग्जांपल है इथाइलाइडिन, इथाइलाइडिन क्लोराइड, ये एक जेम हेलाइड होता है। वहीं विस्नल डाइहाइड्राइड्स को हम alkylene halide, example ethylene chlorides dichloride. अब ये इथाइलिडिन क्लोराइड और इथाइलिन डाइक्लोराइड, इन दोनों के डायग्राम देख लीजिए और आपको समझ में आ जाएगा कि क्या मैं क्या एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। अब कॉमन नेम्स देखिए, सेकेंडरी ब्यूटाइल क्लोराइड का कॉमन नेम, ये आई यू पी ए सी नेम इसका टू क्लोरोब्यूटेन। वहीं नियोपेंटाइल ब्रोमाइड का one bromine two two di methyl propo propane. अब यहाँ बात करते हैं विनाइल, विनाइल क्लोराइड की क्लोरोइथीन, एलाइल ब्रोमाइड का थ्री ब्रोमोप्रोपेन, इसी तरह का क्लोरोफॉर्म का ट्राइक्लोरोमीथेन, कार्बन टेट्राक्लोराइड का टेट्राक्लोरोमीथेन। अब बात आ जाती है, देखिए ये क्वेश्चन, ये सॉल्यूशन आप खुद से कर सकते हैं कि वन डिग्री टू डिग्री कौन होता है, यहाँ पे पता चल सकता है यहाँ से।
<clears throat> अब आई ओ पी सी नेम यहाँ पे देखिए, जो भी डायग्राम है इनका आई ओ पी सी नाम मैंने नोमेनक्लेचर आपको समझा दिया था, तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से नोमेनक्लेचर लिखना है। अब हम आगे बढ़ते हैं। ने-, अब अग-, अगला टॉपिक आता है nature of carbon halogen bond. देखिए जो हेलोजन बॉन्ड एटम्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं as compare to carbon. Carbon halogen, इसलिए जो कार्बन हेलोजन बॉन्ड होता है वो बहुत पोलराइज होता है। कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज, हेलोजन पे नेगेटिव चार्ज होता है। अब जैसे जैसे देखिए कभी भी हम किसी हेलोजन की सीरीज में जाते हैं, ग्रुप में जाते हैं, तो डाउन द ग्रुप जाने पे साइज ऑफ हेलोजन इंक्रीज करेगा। यह है फ्लोरीन सबसे स्मॉलेस्ट, आयोडीन सबसे बड़ा होगा। अब जो कार्बन हेलोजन बॉन्ड लेंथ है जी, वो भी कार्बन से लेके आयोडीन तक बढ़ती जाएगी, क्योंकि नंबर ऑफ सेल यहाँ पे देखिए कार्बन जैसे जैसे साइज ऑफ हेलोजन बढ़ता जाएगा वैसे वैसे कार्बन, अ, हेलोजन बॉन्ड लेंथ भी बढ़ती जाएगी। अब बात करते हैं methods of preparation of haloalkanes. Methods of preparation of haloalkanes में सबसे पहला है फ्रॉम एल्कोहल। एल्कोहल से कैसे, देखिए एल्कोहल में क्या होता है कि the hydroxyl group of an alcohol is replaced by halogen on reaction with concentrated halogen acid या फॉस्फोरस हैलाइड या थायोनिल क्लोराइड। यानी जो भी एल्कोहल ग्रुप का ओ एच है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, उसको सब्सटीट्यूट कर देता है, उसको रिप्लेस कर देता है हेलोजन। जब हम इनका रिएक्शन करवाते हैं, किसी भी एल्काइल HALOALKANE का रिएक्शन करवाते हैं in the presence of halogen acid H C L, phosphorus halide P C L three, P C L five या थायोनिल क्लोराइड। थायोनिल क्लोराइड यहाँ पे प्रीफर क्यों किया जाता है, क्योंकि जब भी जो भी प्रोडक्ट बनेंगे उनमें देखिए अलोंग विद प्रोडक्ट यहाँ पे एस ओ टू और एच सी एल बनेगा, जो भी गैसियस फॉर्म में होंगे तो एस्केप हो जाएंगे। इसके कारण हमें pure alkyl halide formation, alkyl halide मिल जाता है, प्योर एल्काइल हैलाइड मिल जाता है। अब जो रिएक्शन देखिए, जो रिएक्शन ऑफ प्राइमरी और सेकेंडरी एल्कोहल होता है <clears throat> विथ एच सी एल, इसमें क्या होता है कि एच सी एल में यहाँ पर कैटलिस्ट लाइक जिंक क्लोराइड का प्रेजेंस चाहिए रहता है, यानी ये इतना इफेक्टिव नहीं होता विदाउट जेड एन सी एल के। और वहीं टर्चरी जो एल्कोहल होता है उनमें सिंपली एल्कोहल को कंसनट्रेटेड एच सी एल के साथ हम शेक कर देते हैं, जिससे रूम टेम्परेचर पे तो यहाँ से एल्काइल हैलाइड फॉर्मेशन हो जाता है। अब order of reactivity of alcohol की बात कर ले, देखो जो भी हेलो एसिड होता है थ्री डिग्री हेलो एसिड ज़्यादा रिएक्टिव होता है एज कम्पेयर टू डिग्री, और टू डिग्री ज़्यादा रिएक्टिव होता है as compare to one degree. अब जैसे एल्कोहल का एल्कोहल एल्कोहल का रिएक्शन एच सी एल से करवाया, Z N C L two के प्रॉब्लम, देखिए प्राइमरी हो तो जेड एन सी एल लगेगा ही सही, तो आर सी एल बना। वहीं एल्कोहल का reaction N A B R H two S O four से करवाया तो एल्को यहाँ पे एल्काइल हेलाइड यहाँ पे आर बी आर बना। एल्कोहल का कभी किसी भी पी एच सी यहाँ पे यहाँ फॉस्फो फॉस्फोरस हेलाइड की बात कर ली गई तो यहाँ पे ट्राई हेलाइड बन गया, तो यहाँ से भी एल्काइल हेलाइड। वहीं पेंटा हेलाइड से भी फॉस्फोरस पेंटा हेलाइड से भी एल्कोहल का रिएक्शन करवाया तो एल्को एल्काइल क्लोराइड और P O C L three बन जाता है। वहीं एल्कोहल का रिएक्शन हम यहाँ पे रेड फॉस्फोरस, अब एक्स की जगह कोई भी halogen like bromine iodine use कर लिया तो भी वहाँ पे रिएक्शन में एल्काइल हेलाइड ही बनेगा। एंड एल्कोहल का रिएक्शन कभी हम S O C L two से करवाते हैं तो आर सी एल फॉर्मेशन होगा, S O two C L और एच सी एल जो कि एस्केबल एस्केप हो जाते हैं बाद में।
अब बात करते हैं, देखिए जो भी अबो मेथड होता है, जो भी हमने सिखाया अभी तक, वो रिप्ले वो एप्लीकेबल है एल्काइल हेलाइड के लिए, बट ये एप्लीकेबल नहीं है एराइल हेलाइड के फॉर्मुलेशन में। यानी यहाँ पे जो बिकॉज कारण क्या होता है कि एराइल हेलाइड में ये रिएक्शंस क्यों नहीं होता, ये जो फंडे हमने समझे आगे के जो भी मेथड होता है वो एप्लीकेबल क्यों नहीं हो, उसका कारण होता है कि जो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड होता है वो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर का होता है और इसी के कारण उसको तोड़ना थोड़ा डिफरेंट डिफिकल्ट हो जाता है। अब बात हम यहाँ पे preparation of alkyl halide from hydrocarbons की बात कर लें तो पहला है from alkanes by free radical halogenation halogenation. अब यहाँ बात आ जाती है कि जो फ्री रेडिकल क्लोरिनेशन और bromination of alkane give complex mixture of isomeric mono and polo polyhaloalkane, यानी फ्री रेडिकल क्लोरिनेशन करवाया गया। जैसे कि हम मान लीजिए एल्केन का रिएक्शन हमने क्लोरिनेशन क्लोरीन का प्रेजेंस क्लोरीन का करवा दिया in presence of ultraviolet ray, जिससे क्या होता है कि carbon free radical chlorine free radical formation होता है। उसके बाद हम यहाँ से जो भी मतलब एल्काइल हेलाइड फॉर्मेशन करवा लेते हैं। अब वही बात एल्कीन्स कहते हैं, तो एल्कीन्स में क्या होता है, सबसे पहला होता है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हेलाइड, यानी यहाँ पे क्या होता है कि जो एल्की एल्कीन है उसको एल्काइल हेलाइड में कन्वर्ट कर दिया जाता है on reaction with hydrogen chloride. Hydrogen chloride जो कि एक मिनरल एसिड है उसे रिएक्शन करवा दिया गया और यहाँ पे हाइड्रोजन जैसे एल्कीन को एल्काइल हेलाइड में कन्वर्ट कर दिया गया। अब वही बात करते हैं प्रोपीन का, प्रोपीन को <clears throat> प्रोपीन आयोडाइड, प्रोपाइल आयोडाइड, या फिर मतलब यहाँ मेजर प्रोडक्ट और माइनर प्रोडक्ट भी जो भी मोर स्टेबल होगा वो ज़्यादा मेजर प्रोडक्ट बनाएगा। अब एडिशन ऑफ हेलोजन्स की बात कर लीजिए, देखिए addition of bromine in C C in presence of C C L four to an alkene resulting in the discharge of reddish brown colour of bromine, and it is a method used for detection of double bond in molecule and addition result in the synthesis of vicinal dibromide. यानी यह सिंपल सीधी बात है कि एल्कीन का रिएक्शन का भी हमने ब्रोमीन्स के साथ करवाया गया सी सी एल फोर के प्रेजेंस में, तो यहाँ पे विस्नल डाइहेलाइड फॉर्मेशन होगा और इसके कारण क्या होता है कि जो ब्रोमीन का कलर होता है वो फेड हो जाता है, जो रेडिश ब्राउन कलर ब्रोमीन का होता है, ब्रोमीन का होता है वो फेड हो जाता है। इसके कारण ये जो टेस्ट होता है अनसेचुरेशन का होता है और यहाँ पे से double bond detection of double bond in a molecule पता चलता है, विस्नल डाइब्रोमाइड्स फॉर्मेशन हो जाता है और जो रिएक्शन होता है वो एंटी एडिशन होता है। अब आते आगे आने वाले हेलोजन एक्सचेंज मेथड के थ्रू, यानी एल्काइल हेलाइड ओफन प्रिपेयर किया जाता है फ्रॉम एल्काइल क्लोराइड या एल, एल, या एल्काइल ब्रोमाइड से with N A N A I in presence of dry acetone, यानी सोडियम आयोडाइड से रिएक्शन करवा दिया गया तो यहाँ से एल्काइल आयोडाइड बन जाता है in the presence of sodium iodide and dry acetone. तो यहाँ पे जो भी एल्काइल हेलाइड का रिएक्शन सोडियम आयोडाइड से करवा दिया जिससे एल्काइल आयोडाइड बन गया। इस रिएक्शन को फिंकलस्टीन इस रिएक्शन कहा जाता है। एंड यहाँ से हम देखिए जो भी N A C L या N E B R formation होता है उसको ड्राई एसीटोन में हमने प्रिसिपिटेट करके अलग कर देते हैं। और जो synthesis of alkyl fluoride fluoride उसको एक्चुअली उसमें क्या किया जाता है कि जो एल्काइल क्लोराइड या एल्काइल ब्रोमाइड होता है उसको in presence of metallic fluoride heat कर दिया जाता है। In the presence of A G F, H G two F, C O F two या एस बी एफ थ्री, इनके साथ हीट कर दिया जाता है। तो इससे क्या होता है कि हमें एक एल्काइल फ्लोराइड फॉर्मेशन हो जाता है, यानी एल्काइल ब्रोमाइड से ए जी एफ के प्रेजेंस में, H G two F two, C O F two, S B F three, इनके प्रेजेंस में हम एल्काइल फ्लोराइड का ऑब्टेन कर सकते हैं। और इस रिएक्शन को हम स्वार्ट्स रिएक्शन कहते हैं। अब बात आ जाती है प्रिपरेशन ऑफ हेलो एरिन्स की। फ्रॉम हेलो एरिन्स का प्रिपरेशन करवाते हैं from hydrocarbons by electrophilic substitution, यानी यहाँ पे क्या होता है कि एल्काइल क्लोराइड या एल्काइल ब्रोमाइड होता है, उनको ईजिली प्रिपेयर किया जाता है by electrophilic substitution reaction of arene. अब यहाँ पे क्या होता है कि जो मान लीजिए यहाँ पे हम जो भी बेंजीन जैसे एराइल क्लोराइड, एराइल क्लोराइड यानी जैसे कोई से टोल्यून है, टोल्यून का रिएक्शन हमने क्लोरीन से करवा दिया in the presence of iron indirect, तो ये आयरन एक, एक तरह से लुईस एसिड का काम करेगा। अब यहाँ पर क्या होता है कि इससे, इसके थ्रू हम ऑर्थोहेलोटोल्यून या पैराहेलोटोल्यून बना, बना सकते हैं। या एक्स की जगह हम क्लोरीन बनाने, बनाते थे तो ऑर्थो क्लोरोटोल्यून या पेलो, पैरा क्लोरोटोल्यून का फॉर्मेशन हो जाता है। अब जो ऑर्थो और पैरा आइसोमर्स होते हैं उनको ईजिली सेपरेट किया जाता है क्योंकि उन दोनों में large difference of melting point होता है, मेल्टिंग पॉइंट का डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है। अब जो आयोडीन है, आयोडीन का रिएक्शन यहाँ पे इरिवर्सिबल होगा क्योंकि यहाँ पर आयोडीन में क्या होता है कि जो फ्री रेडिकल बनता है वो वापस आयोडीन ही फॉर्मेशन कर लेता है। इसके कारण क्या होता है कि जो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज़ होता है like H N O three, H I three, जिससे क्या होता है कि ये एच आई का फॉर्मेशन करता है और बाद में एल्काइल हेलाइड, कोई भी एल्काइल हेलाइड फॉर्मेशन हो जाता है। फ्लोरो कंपाउंड इसलिए प्रिपेयर नहीं होते क्योंकि उनकी रिएक्टिविटी बहुत हाई हो जाती है। अब from amines by Sandmeyer reaction की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि जो प्राइमरी एरोमेटिक अमीन होता है उनको कोल्ड एक्वस मिनरल एसिड के सॉल्यूशन में ट्रीट किया जाता है विथ सोडियम नाइट्राइट, जिससे क्या होता है कि एक डायोजोनियम सॉल्ट बनता है, यानी बेंजीन डायोजोनियम सॉल्ट बन गया। अब यहाँ पे एनिलीन के रिएक्शन करवाने पे अब क्या होता है कि जो भी बेंजीन डायोजोनियम का जो सॉल्ट होता है उसको मिक्स कर, कर दिया जाता है क्यूप्रस क्लोराइड के साथ। तो इससे क्या होता है कि हमें रिप्लेसमेंट रिएक्शन होता है, डायजोनियम क्लोराइड को रिप्लेस कर दिया जाता है किसी हेलोजन ग्रुप से, यानी यहाँ पे जैसे जो भी क्यूप्रस क्लोराइड, मान लीजिए क्यूप्रस क्लोराइड, तो क्लोराइड जो होता है वो रिप्लेस कर देते, कर देगा जो भी एन डाई, डाई एजोनियम ग्रुप होता है उसे, और इसके थ्रू हम एराइल हेलाइड का फॉर्मेशन कर लेते हैं। अब बात आ जाती है, देखिए यहाँ पे डाई एजोनियम, जैसे मान लीजिए जो रिप्लेसमेंट ऑफ डाइएजोनियम है, अब यहाँ पे कभी हमने क्यूप्रस आयोडाइड ले लिया तो इसमें ये प्रेजेंस ऑफ क्यूप्रस हेलाइड का प्रेजेंस रिक्वायर नहीं करता है। मान लीजिए यहाँ पे ओनली जो भी पोटेशियम आयोडाइड है उसके प्रेजेंस में ही यही हो जाता है, मतलब यहाँ पे क्यूप्रस जो आयोडाइड जो हम फॉर्मेशन की कर रहे थे उसकी ज़रूरत नहीं होती, यहाँ पे सिर्फ पोटेशियम आयोडाइड्स के थ्रू ही हम <clears throat> आयोडाइड मतलब एराइल आयोडाइड बना सकते हैं, यानी बेंजीन आयोडाइड, जो भी हम फॉर्मेशन कर सकते हैं। अब ये जो रिएक्शन, ये भी जो भी एग्जांपल्स है इनको देख लीजिएगा क्योंकि मैंने समझा दिए। देखिए विदाउट पेरोक्साइड फॉर्मेशन यहाँ पे एच बी आर रिएक्शन करेगा तो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी पे पेरोक्साइड आ गया तो जो भी लेस स्टेबल प्रोडक्ट है वो बनाएगा, और एच सी एल से रिएक्शन करवा दिया एल्कीन का तो मोर स्टेबल प्रोडक्ट बनाएगा। इसी तरीके से आपको ये आगे क्वेश्चन मैंने समझा दिए, इनको आप कर सकते हैं थ्रू। अब बात आ जाती है फिजिकल प्रॉपर्टीज़। देखिए जो भी एल्काइल हेलाइड्स होते हैं वो कलरलेस होते हैं, हावेवर जो ब्रोमाइड्स या क्लोराइड्स होते हैं थोड़े कलर कलर्ड हो जाते हैं। बाकी मेनली जो भी वोलेटाइल हेलोजन्स होते हैं उनकी स्मेल थोड़ी स्वीट स्मेल होती है। अब बात आ जाती है मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की। देखिए जो मिथाइल क्लोराइड है, मिथाइल ब्रोमाइड है, इथाइल क्लोराइड है, ये रूम टेम्परेचर पे गैसेस होते हैं। वहीं जो उसके हायर मेंबर्स होते हैं वो कुछ लिक्विड होते हैं और कुछ सॉलिड होते हैं। अब बात आ जाती है, देखिए जो भी <clears throat> intermolecular force of attraction like dipole moment और van der Waals are stronger in halogen derivative. जितने भी हेलोजन डेरिवेटिव्स हो उनमें intermolecular force of attraction like dipole dipole moment या वैन डर वॉल अट्रैक्शन फोर्स, ये दोनों ज़्यादा होते हैं। इसके कारण क्या होता है कि जो बॉइलिंग पॉइंट्स होते हैं लाइक क्लोराइड्स, ब्रोमाइड या आयोडाइड्स के, वो कंसिडरेबली थोड़े हाई होते हैं, थोड़े हाई हो जाते हैं। क्यों, किससे? To the hydrocarbon of comparable molecular mass, यानी उसी मॉलिक्यूलर मास के हाइड्रोकार्बन से बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा ज़्यादा होगा किसी भी एल्काइल हेलाइड का। <clears throat> अब जो भी बॉइलिंग पॉइंट होता है एल्काइल हेलाइड का वो डिक्रीज करता है in the order, order of alkyl iodide, alkyl bromide, alkyl chloride. And this is because with increase in size and mass of halogen van der Waals, van der Waals forces increase. यानी ये क्यों हुआ, एल्काइल हेलाइड क्यों ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट हो गया? इसका कारण होता है कि जैसे जैसे मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा वैसे वैसे वैन डर वॉल रेडियस भी बढ़ता है, van der Waals force of interaction भी बढ़ता जाता है। और boiling point of isomeric haloalkane decrease with increase in branch. और जिस जिस तरह से देखिए जितना ब्रांचिंग होगा उतना ज़्यादा सरफेस एरिया कम होगा और उतना ही मेल्टिंग पॉइंट कम होता जाएगा, यानी उतना ही वैन डर वॉल फोर्स कम होगा और उतना ही मेल्टिंग पॉइंट कम होता जाएगा। <clears throat> इसके कारण जो भी ब्रांच स्ट्रक्चर होते हैं उनका उसी ब्रांच स्ट्रक्चर के सेम मॉलिक्यूलर मास के स्ट्रेट चेन <clears throat> जो भी एल्काइल हेलाइड उसका उससे थोड़ा कम होता है, बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा कम होता है, यानी स्ट्रेट चेन वालों का थोड़ा ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होता है। अब बात आ जाती है para isomers are high melting point as compare to ortho और मेटा। अब ये पैरा आइसोमर्स का हाई मेल्टिंग पॉइंट क्यों होता है ऑर्थो और पैरा मेटा से? क्योंकि उनकी because of symmetry of para isomer, जो कि क्रिस्टल लेटेस्ट में ऑर्थो और पैरा के कंपेरिजन में ज़्यादा अच्छे से सेट हो जाती है। इसके कारण क्या होता है कि सिमेट्री, इस सिमेट्री के कारण पैरा आइसोमर्स का मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। वह डेंसिटी की बात कर लीजिए तो डेंसिटी जिसे भी ब्रोमो आयोडीन या फ्लोरो पॉलीक्लोरो डेरिवेटिव्स है उनकी डेंसिटी इंक्रीज कर देंगे with increase in mass in the number of carbon atom. जितने जितने कम नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ेंगे उस तरीके से डेंसिटी भी इंक्रीज होगी। वहीं सोल्यूबिलिटी की बात कर ली जाए तो जो भी HALOALKANES होते हैं वो स्लाइटली सोल्यूबल होते हैं वाटर में, यानी वाटर में उनकी सोल्यूबिलिटी कम होती है। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। धन्यवाद।